दोस्तों Samsung M34 में one UI 6.1 का अपडेट आए हुए लगभग तीन चार दिन हो गए हैं और आज मैं इसका एक रिव्यू शेयर करूंगा कि कैसे यहाँ पे चीज़ें रिएक्ट करी हैं, साथ ही में फ़ोन ने कैसा रिस्पॉन्स दिया है यहाँ पे इस अपडेट के बाद में। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है M34 users के लिए, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यहाँ पे अगर मैं आपको Antutu score दिखाता हूँ तो यहाँ पे लगभग चार लाख सत्तर हज़ार के अराउंड का Antutu score निकल के आया है। और ये जो फोन है मेरे पास बेस वेरियंट है, ये लास्ट ईयर मैंने जुलाई में लिया था लॉन्च में, छः जी बी एक सौ अट्ठाईस। अब इसका आठ जी बी वेरिएंट भी आता है, उसमें लोगे तो Antutu score बढ़ जाएगा। तो पुराना वाला Antutu score देखो आपको लगभग चार लाख सड़सठ हज़ार के अराउंड था, छाछठ हज़ार, अभी चार लाख सत्तर हज़ार के अराउंड है। ये जो तीन चार हज़ार का स्कोर बढ़ा है इस अपडेट में, वो बेसिकली यूएक्स स्कोर्स में इंप्रूवमेंट हुए हैं। और जब यूएक्स स्कोर्स बढ़ते हैं तो फ़ोन में थोड़ी सी स्मूथनेस भी आती है, ये मैंने शॉर्ट्स के माध्यम से भी आपको बताया था। और इसी को देखते हुए यहाँ पे फ़ोन की जो स्टेबिलिटी है वो मुझे थोड़ी सी ज़्यादा बेटर लग रही है, क्योंकि इसका जो लास्ट अपडेट था वो जनवरी में आया था यहाँ पे, और उसके बाद से थोड़े से इशूज़ लोगों ने नोटिस करे थे, बैटरी ड्रेन, हीटिंग, फ़ोन की स्टेबिलिटी में प्रॉब्लम थी। बट अभी फ़ोन स्टेबल हुआ है यहाँ पे, और थोड़ा सा यूआई में I think कुछ बग्स थे जिनको यहाँ पे रिजॉल्व किया है। अब यहाँ पे बढ़ते हैं हम लोग सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, वो है इसकी हीटिंग और प्रोसेसर और परफॉर्मेंस कैसी निकल के आ रही है। देखिए सबसे पहले इसके लिए हमने थ्रॉटल टेस्ट को परफॉर्म किया है। यहाँ पे आप भी इसके एपीके को डाउनलोड कर सकते हो क्योंकि अभी ये प्ले स्टोर पे अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे जब मैंने रिजल्ट देखे तो पहले जो इनिशियल रिजल्ट थे वो तो थोड़े से ख़राब आए थे, क्योंकि 80% भी थ्रॉटल स्कोरिंग नहीं आ रही थी, इवन 75 के भी नीचे थी। But over the period of time थोड़ी बढ़ते बढ़ते यहाँ पे 78% तक आई। स्टार्टिंग में जब आप थ्रॉटल टेस्ट परफॉर्म करोगे, और मैं आपको रिकमेंड करूंगा 15 मिनट का थ्रॉटल परफॉर्म करना, तभी जाके यहाँ पे आपको कंप्लीट ग्राफ यहाँ पे दिखेगा, और मैक्स टेस्ट भी 15 मिनट का ही होता है। तो इसमें देखो स्टार्टिंग में ग्राफ काफ़ी ग्रीन पैच में है और ये अच्छी बात है। तो यहाँ पे हीटिंग अभी भी थोड़ी सी हो रही है, थोड़ी सी नीचे आई है, बट उतनी ज़्यादा नहीं कि हम लोग इसको कह दें कि हीटिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो फ़ोन हीट कर रहा है जब आप थ्रॉटल स्कोरिंग करते हो, और जब आप यहाँ पे टेम्परेचर ऑब्जर्व करोगे तो 38, 50 डिग्री, 38 डिग्री, मतलब ये सीपीयू का टेम्परेचर है, 45 डिग्री, 48 डिग्री सेल्सियस, ऐसे टेम्परेचर्स रिकॉर्ड करे हैं थ्रॉटल टेस्ट के टाइम पे। अब एक और बात है यहाँ पे, हर नॉर्मल यूजर यहाँ पे थ्रॉटल टेस्ट परफॉर्म नहीं करता है क्योंकि कोई यूज़ नहीं है उसका। अगर आप नॉर्मल टास्क करते हो, लाइक ब्राउजिंग कर रहे हो या फिर Instagram पे रील्स चला रहे हो, तो उस पर मैंने ऑब्जर्व किया कि थोड़ा सा फ़ोन वार्म हो रहा है यहाँ पे, स्पेशली फ्रंट स्क्रीन काफ़ी वार्म हो जाती है। हीट तो मैं नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा एकदम हॉट हो गया है फ़ोन, बट फिर भी वार्मनेस मैंने महसूस करी और कमरे का टेम्परेचर कोई बहुत ज़्यादा नहीं था, फिर भी यहाँ पे फ़ोन गर्म यहाँ पे लग रहा था रील्स चलाने के बाद। तो मैं कहूँगा कि हीटिंग को लेकर सैमसंग को थोड़ा काम करना चाहिए इस फ़ोन पे, बट फिर भी मैं कहूँगा कि जो लास्ट अपडेट था उससे थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हुआ है हीटिंग प्रॉब्लम में। अब बढ़ते हैं अपने तीसरे पॉइंट की तरफ, जो है इसका Battery Backup. इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद मैंने इसमें Battery Backup में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट महसूस किया है। तो यहाँ पे अगर आप रिजल्ट देखते हो लगभग साढ़े आठ घंटे, आठ घंटे चालीस मिनट के अराउंड पे यूट्यूब पे टेस्ट किया है। वहीं पे जो बैटरी ड्रेन हुआ है वो लगभग चालीस परसेंट के अराउंड हुआ है। तो लगभग अगर फाइव जी पे भी आप टेस्ट करोगे तो हंड्रेड परसेंट पे आपको लगभग बारह घंटे का यहाँ पे डायरेक्ट प्लेबैक मिल जाएगा यूट्यूब पे। वहीं पे एक चीज़ मैंने ऑब्जर्व करी, Instagram मुझे अभी भी लग रहा है थोड़ा सा ऑप्टिमाइज नहीं है इस फोन के लिए, क्योंकि सिर्फ एक घंटे चलाने के बाद लगभग यहाँ पे दस परसेंट, साढ़े आठ, दस परसेंट का बैटरी ड्रेन हो गया है, जो कि थोड़ा मुझे ज़्यादा लगा। यहाँ पे लगभग पाँच से सात परसेंट का ड्रेन ठीक है एक घंटे Instagram चलाने के बाद, बट साढ़े आठ दस परसेंट का बैटरी ड्रेन थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा मुझे लग रहा है। वहीं पे फ़ोन वार्म भी हो रहा था Instagram चलाते समय। तो बैटरी के लिए मैं ये कहूँगा कि बेटर है इसका Battery Backup लास्ट अपडेट से, लेकिन अगर आप इसको लास्ट ईयर से कंपेयर करोगे, जिन लोगों ने लास्ट ईयर भी फ़ोन को यूज़ किया है, तो, तो आपको थोड़ा सा अभी भी कम यहाँ पे महसूस होगा इसका बैकअप। अब बढ़ते हैं दोस्तों अपने चौथे पॉइंट की तरफ, और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे इसके नेटवर्क टेस्ट की। यहाँ पे अगर आप डीबीएम स्कोर देखते हो तो minus sixty to minus seventy, minus seventy five D B M मैंने देखा यहाँ पे सिग्नल स्ट्रेंथ, और ये सिग्नल स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी मानी जाती है। वहीं पे ओखला पे मैंने फाइव जी पे स्पीड टेस्ट करके देखा, रिजल्ट्स मुझे बेटर लगे, यहाँ पे कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं लगी। और बात करते टाइम भी काफ़ी ठीक यहाँ पे कॉलिंग लग रही थी, कोई ऐसा नेटवर्क ड्रॉपिंग या फिर कोई आवाज़ कट रही हो ऐसा कोई भी महसूस नहीं हो रहा था। तो नेटवर्क रिलेटेड कोई भी इशूज़ नहीं है। और वाईफाई भी अगर आप यूज़ करते हो तो जो two point four gigahertz band है, फाइव गीगाहर्ट्ज़ बैंड है, उस पर बढ़िया आपको Network Speed मिलने वाली है। अब यहाँ पे दोस्तों रिव्यू की बात कर ही रहे हैं तो कैमरा रिव्यू को हम लोग को नहीं छोड़ना चाहिए, और पांचवा पॉइंट मेरा इसी के बारे में है। कैमरा को मैंने यहाँ पे एक्सपीरियंस किया, मुझे कोई भी इश्यूज नहीं लगे, यहाँ पे बहुत अच्छा इसका कैमरा काम कर रहा है। इवन सेल्फी कैमरा मुझे थोड़ा सा इंप्रूव्ड लगा, जो कि एज डिटेक्शन में और पोर्ट्रेट मोड में सेल्फी थोड़ी सी इंप्रूव हुई है। यहाँ पे वीडियो मोड में भी मुझे बेटर लगा, यहाँ पे कोई ऐसी दिक्कत नहीं लगी, जैसा पहले था रिजल्ट्स वही आ रहे हैं निकल के। बाकी सारे मोड इसके मैंने एक्सपीरियंस किए, कोई भी इशूज़ नहीं है। एक छोटा सा मैंने इशू यहाँ पे नोटिस किया है, अगर आप यहाँ पे ग्रुप सेल्फी लेते हो यहाँ पे नॉर्मल मोड में, तो आपको जो साइड में थोड़ा सा है उसमें मुझे ब्लरीनेस हल्की सी महसूस हुई कि हाँ चीज़ों में उतना फोकस नहीं हो रहा है। सेंट्रल पार्ट में फोकस अच्छा आ रहा है, और ये सिर्फ ग्रुप सेल्फी में है, नॉर्मल सेल्फी में ऐसा नहीं है। तो ये एक छोटा सा मैंने बग नोटिस किया यहाँ पे, ये पहले भी था तो इसको इंप्रूव इनको करना चाहिए था। बट इसके अलावा कैमरा इसका बहुत अच्छा है, और इवन सेल्फीज जो हैं वो नॉर्मल मोड में इंप्रूव मुझे लग रही हैं। यहाँ पे दोस्तों गुड लॉक के बारे में भी बात कर लेते हैं, क्योंकि इस फोन में Good Lock Modules चलते हैं फाइन लॉक के जरिए, और जब कोई अपडेट आता है फोन में तो उसके बाद आपको सभी ऐप्स को मैनुअली अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि फाइन लॉक में ऑटोमेटिक अपडेट का ऑप्शन नहीं है। तो अगर आपने इंस्टॉल कर लिया है अपडेट और फाइन लॉक के नए फीचर्स नहीं एक्सप्लोर करें, क्योंकि one U I 6.1 में बहुत नए फीचर्स आए हैं यहाँ पे Good Lock Modules में, तो आप एक काम करो, Telegram चैनल पे मेरे जाओ और आपको जी ड्राइव लिंक पे सभी टिल डेट, आज की डेट तक अपडेटेड आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैंने सभी ऐप्स को वहाँ पे अपडेट कर दिया है जो कि एपीके फाइल है। क्योंकि आपको मैनुअली या तो डाउनलोड करना पड़ेगा यहाँ पे एपीके मिरर वेबसाइट पे, या फिर आप डायरेक्टली वहाँ से भी डाउनलोड आप कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये था दोस्तों एक ओवरऑल रिव्यू M34 का one U I 6.1 update के लिए। अब आपके अगर कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस हो रही हो इस फोन से रिलेटेड, तो आप Instagram पे मुझे डीएम कर देना या फिर आप कमेंट कर देना इस वीडियो में, मैं जल्दी से रिप्लाई कर दूंगा। फिलहाल आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब चलो इस नेट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।